Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम class 12 के इंग्लिश की बुक के कुछ एमसीक्यू करेंगे, 15 एमसीक्यू करेंगे। हमारा विस्तास का बुक है। चैप्टर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, what was Sam invited for according to the letter. Sam को, अ, लेटर के अकॉर्डिंग जो उसने, अ, जो लेटर लिखा हुआ था उसके अकॉर्डिंग सैम को किसके लिए इनवाइट किया गया था? For a party, for a bachelor party, party के लिए या बैचलर पार्टी के लिए, फॉर अ टी पार्टी चाय पार्टी के लिए, या for a lemonade party. Lemonade का मतलब होता है नींबू पानी। तो उस लेटर के अकॉर्डिंग सैम को किसके लिए इनवाइट किया था? अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो वो नींबू पानी के लिए उसे इनवाइट किया जाता है। हम क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। Whose signature were there on the letter. उस लेटर में किसके सिग्नेचर थे? चार्लीज टीचर, चार्ली के टीचर के, सैम के, या चार्लीज ग्रैंडफादर, चार्ली के ग्रैंडफादर के, नन, किसी के नहीं। तो इसका आंसर होगा सैम, क्योंकि उस लेटर में सैम के सिग्नेचर थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what was, sorry, what convince Charlie that he had reached the third level Grand Central Station and not the second level. क्या कन्विंस करता है कि जो चार्ली था वो थर्ड लेवल पर ही था, सेकेंड लेवल पर नहीं था वो। ये उस स्टोरी में क्या कन्विंस करता है? तो हमें इसका आंसर देना है, a different world of gas light and brass spittoons. वहाँ पर बहुत ही अलग मतलब डिफरेंट गैस लाइटेड, लाइट्स थे एंड ब्रास स्पीटून्स। इसका मतलब होता है पीतल का थूकदान, यानी जो प-, अ, पहले जो अकबर या फिर राजा महाराजा होते थे या पहले के ज़माने के जो लोग होते थे वो लोग एक पीतल का ना, अ, थूकदान रखते थे जिसमें वो लोग पान थूकते थे। तो ये वही हैगा। Beards and moustaches of 1894, और 1894 में सभी की दाढ़ियाँ होती थी, मूछे, मूछे होती थी। And newspaper with the date June 11 1894, और न्यूज़पेपर भी उसे मिलता है चार्ली को। तो ये सारी चीज़ें जो थी वो ये कन्विंस कर रही थी कि जो चार्ली है वो थर्ड लेवल पे ही आएगा। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। आप सभी अपना आंसर कमेंट में करना कि 15 क्वेश्चन में से आपके कितने आंसर सही थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what did Charlie, what did Charlie find in his stamps collection. Charlie जो स्टैम्प कलेक्ट कर रहा था उसे उस स्टैम्प कलेक्शन में मिलता क्या आएगा? ओल्ड एड्रेस, ओल्ड पुराना एड्रेस मिलता है, या ओल्ड लेटर्स, ओल्ड लेटर्स मिलता है, हेयर स्टाइल्स या हेयर स्टाइल्स मिलता है, हेयर स्टाइल्स के बारे में पता चलता है, या फर्स्ट डे कवर। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट डे कवर, उसे फर्स्ट डे कवर मिलता है स्टैम्प कलेक्शन में। Question number fifth, what was the strangest thing at the third level? सबसे अजीब चीज़ उस थर्ड लेवल में क्या थी? बियर्ड्स, दाढ़ी, मस्टेचेस, मूछे या ड्रेसेस। डी ऑप्शन है हमारा the corridor that led him into the past, या फिर वो गलियारा जो कि उसे अतीत में लेके जा रहा था। तो इसका आंसर होगा D, the corridor that led him into the past, जो कि उसे अतीत में लेके जा रहा था चार्ली को। यही थर्ड लेवल पे सबसे अजीब चीज़ थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, What specific difference did Charlie noticed at the third level? Charlie ने थर्ड लेवल पे क्या नोटिस करा, वो सबसे अलग उस थर्ड लेवल पे क्या था डिफरेंस, यानी फर्स्ट और सेकंड लेवल से थर्ड लेवल पर क्या डिफरेंस था। तो ए ऑप्शन देखते हैं हमारा, एवरीथिंग वाज वियर्ड, हर चीज़ जो था एकदम अजीब था। सेकंड है everything was old style and smaller in size, हर चीज़ जो थी पुरानी थी, ओल्ड स्टाइल था और साइज़ में वो छोटी थी। एवरीथिंग वॉज टू बिग, या सारी चीज़ें बहुत बड़ी थी। एवरीथिंग वॉज शाइनिंग, हर चीज़ें चमचमा रही थी। तो इसका आंसर होगा everything was old style and smaller in size, हर चीज़ क्या थी, पुरानी ज़माने की थी क्योंकि वो 1894 में चला गया था और साइज़ में छोटी थी। क्वेश्चन नंबर सेवन है अब हमारा, what is first day cover? First day cover क्या है? आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको याद होगा कि फर्स्ट डे कवर वो होता है जब भी कोई नए स्टैम्प जारी किए जाते हैंगे तो जो स्टैम्प कलेक्टर्स होते हैं वो सबसे पहले खुद को मेल करने के लिए स्टैम्प खरीदते हैंगे जिस पर पोस्ट मार्क रहता हैगा और डेट लिखा रहता हैगा। तो इसका ऑप्शन देखते हैंगे, a new stamp gets the postmark and date. इसका आंसर यही होगा फर्स्ट, अ न्यू स्टैम्प्स, नए स्टैम्प जब जारी किए जाते हैं जिस पर पोस्ट मार्क और डेट रहता हैगा। अब हम क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, why does Charlie want to visit Galesburg? Charlie Galesburg में क्यों घूमना चाहता था? To escape from the trouble, uh, troublesome world. वो इस दुनिया से ना भागना चाहता था, मतलब इस दुनिया में जो हो रहा था वो सारी चिंताओं से, उन सारी चीज़ों से भागना चाहता था। टू इंजॉय, इंजॉय के लिए, या C to see the beautiful landscape, या फिर वो ब्यूटीफुल लैंडस्केप देखने के लिए। To meet his old friends, या अपने पुराने दोस्तों से मिलने के लिए। तो इसका आंसर होगा A, to escape from the troublesome world. वो इस दुनिया से भागना चाहता था, सारी चिंताओं से, ट्रबल से। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, what did Charlie see at the third level? Charlie ने थर्ड लेवल पे क्या देखा? तो ऑप्शंस पढ़ते हैं, flickering gas lights and people with funny moustaches. उसने, अ, चार्ली ने गैस लाइट्स देखी और पीपल मतलब लोगों को देखा जिनकी मूछें थी फनी बहुत ही। ब्रास स्पिटून्स, ये तो मैंने आपको बताया पीतल का जो थूकदान होता है जिसमें लोग पहले के ज़माने में पान थूका करते थे। सी है man wearing a tan gabardine suit and a straw, जो वहाँ पर, अ, आदमी थे, पुरुष थे, उन्होंने टेन गैबरडाइन सूट पहना था और स्ट्रो, ऑल दिस। इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव। अ, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं अब हम। What did Charlie see at the third level. ये दोनों क्वेश्चन सेम हैगा तो इसको हम छोड़ देते हैं। इसका आंसर दीज होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं हम। How did Charlie reach the third level. Third level पर चार्ली कैसे पहुंचता है, ठीक है। तो ए देखते हैं, in his fantasy he takes a subway और a corridor faster than a bus. अपनी कल्पनाओं में वो बस से भी तेज कॉरिडोर में पहुंच जाता था, यानी बस से भी तेज वो उस गलियारे तक पहुंच जाता था। B in a super fast train या सुपर फास्ट ट्रेन में, इन जेटवेज, इन एन एस्केलेटर। तो इसका आंसर होगा in his fantasy he takes a subway और a corridor faster than a bus, क्योंकि ये उसकी सारी कल्पनाएं थी और वो अपनी कल्पनाओं में बस से भी तेज़ उस थर्ड लेवल तक पहुंच जाता था, उस कॉरिडोर तक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, why was the narrator seeing this third level. जो नैरेटर है इस चैप्टर का वो थर्ड लेवल क्यों देख रहा है? As a wish to visit Galesburg, Galesburg घूमने के लिए, या wanted to take a break from office, या ऑफिस से थोड़ी देर की छुट्टी के लिए, as a result of stress and anxiety in his mind, या फिर जो स्ट्रेस की वजह से जितनी भी उसकी चिंताएं थी अपनी चिंताओं के कारण, तो वो गेल्सबर्ग में अपनी चिंताओं के कारण ही गेल्सबर्ग देख रहा होता है। तो इसका आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, does the third level really exist at Grand Station. क्या रियलिटी में थर्ड लेवल था वहाँ पर? तो ऐसे नहीं था, थर्ड लेवल नहीं था, वो उसकी सिर्फ कल्पना थी चार्ली की। वो अपने सपनों में ही मतलब कल्पना ही करता था कि हाँ रियलिटी में एक थर्ड लेवल है, बट ऐसे नहीं था। तो इसका आंसर होगा no, there were only two levels at the station. उस ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में दो ही लेवल थे, लेवल वन और लेवल टू। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, who was Sam in the third level. उस थर्ड लेवल में सैम कौन था? अ डॉक्टर, डॉक्टर था, अ फ्रेंड, दोस्त था, a psychiatrist and a friend of Charlie. तो इसका आंसर होगा सी, वो साइकेट्रिस्ट जो, जो मनोचिकित्सक था वो, और चार्ली का दोस्त था सैम द थर्ड लेवल में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, in what way do we try to overcome the insecurities of the present harsh times. हम इनसिक्योरिटीज़, असुरक्षाओं को अभी के टाइम में कैसे दूर कर सकते हैं? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, by engaging ourselves in practical activities, हम जो काम कर रहे हैं उसी में व्यस्त रहकर, by talking to friends and family, अपने दोस्तों और अपने परिवारों से बात करके, रीडिंग गुड बुक्स, अच्छी किताबें पढ़ के, या ऑल दिस। तो इसका आंसर होगा ऑल दिस। हम इन सारी चीज़ों से अभी जो असुरक्षा है प्रेजेंट टाइम में उन सभी से दूर हो सकते हैं, यानी चिंताओं से दूर हो सकते हैं। अपने काम में व्यस्त रहकर, अपने दोस्तों से, परिवारों से बातें कर कर, अच्छी किताबें पढ़कर। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। What is Sam letter to Charlie's represent? Sam का जो लेटर था वो चार्ल्स द्वारा कैसे मतलब क्या रिप्रेजेंट करता है, क्या शो करता है? अ ब्लाइंड, एक अंधा, a proof of his fantasy, Charlie's की जो फैंटेसी थी कल्पनाओं की वो प्रूफ करता है। एन एक्सेप्टेंस टू विजिट, या फिर उसकी यात्राओं का, यात्राओं की स्वीकृति, एक्सेप्टेंस इट मीन्स स्वीकृति। A blend of reality with fantasy, या फिर, अ, वास्तविक और उसकी कल्पनाओं के साथ ये एक अंधापन। इसका आंसर होगा D, a blend of reality with fantasy.